नमश्कार दोस्तों हमारी चैनल आयरुवेद टिप्स पर आपका हारदिक स्वाकत है थाइराइड की बिमारी के दोरान करे इन चीजों का सेवन जल्दी से ठीक हो जाएंगे आप दोस्तों थाइराइड हमारे देश की एक बड़ी समस्या बन गया है हमारे बदलते खानपान के कान यह तेजी से बढ़ रहा है एनमित खानपान से हमारे सरीर के बदलते हार्मोंस के कान यह एक बड़ी समस्या बन गया है यह पुर्सों के मुकाबले इस तरों में ज़्यादा देखा जाता है यह हैं दो प्रकार का होता है हाइपो थाइरेड और हाइपर थाइरेड दोस्तों हमें अलग किसी भी त्रहें की समस्या होती है तो हमें सबसे पहले खान पान के बारे में ध्यान देने के बारे में बोला जाता है आज हम बात करेंगे थायरेड की खतरनाक समस्या की इसमें आपको काफी बातों का ध्यान रखना पड़ता है आपको बता दें कि हमारे गले में सामने की तरफ मोजू तितली के अकार के गरंथी थायरेड जब बढ़ जाती है तो इसे थायरेड, केगा, गला घोटू या गोयेटर रोक कहा जाता है ऐसा तब होता है जब यह गरंथी आयोडीन और अन्य जरूरी पोशक्ततों के अभाव में सरीर की अपसकता कैंसर थायरेड हर्मोन पैदा नहीं कर पाती इसका अर्थी यह हुआ कि गोयेटर की स्थिती में हमें थायरेड गलैंड को सक्रिये करने वाले भोजन करने जाहिए दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इसके लिए आपको क्या-क्या खाना चाहिए आए जानते हैं कि अगर आपको थायरेड की समस्या हो जाए तो आपको क्या-क्या खाना चाहिए तो आए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं थायरेड होने की लक्सम ताकि आप जान सके कि आपको थायरेड रोग है उसके बाद आप उसका उपचार सही तरीके से और सही समय पर कर सकें तेजी से बढ़ता वजन वैसे तो बढ़ता मोटापा आज हर किसी की समस्या बना हुआ है लेकिन अगर आपका वजन तेजी से बढ़ रहा है तो इसे नजर अंदाज करने की गलती नहीं करें क्योंकि थार्याइड के करन मेटबलिजम भी प्रभावित होता है हम जो भी खाते हैं वो पूरी तरह से अनर्जी में नहीं बदल पाता और वसा के रूमें सरीर में जमा होने लगता है थकावट रहना अगर बिना कोई काम की सरीर थकावट या कमजोरी महसूस करने लगे तो तुरंत डोक्टर की सिलह ले क्योंकि मेटबलिजम पर थार्याइक्षन के प्रभाव से खाया पिया गया खाना अनर्जी में नहीं बदल पाता जो सरीर थकावट और कमजोरी का काण बनता है इसके लावा थकाण का काण एनिमिया भी हो सकता है एनिमित पिरियाड वैसे तो बदलते लाइफस्टाइल में एनिमित पिरियाड की समस्या बहुत से सारी महिलाओं में देखने को मिलती है पीरियड में होने वाले गड़बडी को कभी भी अंदेखा ना करी क्योंकि थायरेड की समस्या होने पर भी पीरियड का इंटरवल बढ़ जाता है और 28 दिन के बज़ाई पीरियड जादा बढ़ जाते है डीप्रेसन में रहना अगर थायरेड गरंती कम मातर में थायरेक्सन उत्पन करती है तो इसे डीप्रेसन वाले हार्मोन एक्टिव हो जाते है डीप्रेसन से रात एनिंदरा की प्रोब्लम होती है अगर आपको भी डीप्रेसन रहता है भूक तेज लगने के बाद भी खाना नहीं खाय जाता, वहीं कई बार जरूर्थ से ज़्यादा खाना खाने पर वजन तेजी से बढ़ जाता है, या कम हो जाता है, सर्दी या गर्मी बरदास्त ने होना, थारेड होने पर मोसम का फरपाव हमारे सरीर पर अधिक दिखाई दि हाइपो थारेजम होने पर सरीर को नै तो ज़्यादा थंड बरदास्त होती है और नै ही ज़्यादा गर्मी, अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, तो तुरंत अपने डोक्टर से सलहा ले यादास्त कम होना, थारेड के कार्ण समन सकती और सोचने समझने की सब्ताव में प्रभावित होती है, यादास्त कम जोर हो सकती है, व्यक्ति का सभाव भी चिड़चड़ा हो सकता है, पेट में कड़बडी, थारेड होने पर कबज की समस्या सुरू हो जाती है, जिस जैसे खाना पचाने में दिक्कत होती है और साथ ही साथ खाना असानी से गले से नीचे भी नहीं उतर पाता। मास पेशियों और जोडों में दर्द मास पेशियों और जोडों में होने वले दर्द को भी कोई आम समस्या ने समझे और तुरंत डोक्टर से सलहा ले क्योंकि यह थाइरेड की समस्या भी होस्क दिये दोस्तो इन आहारों का सेवन से थाइरेड रोग में बहुत अधिक फाइदेमंद होता है इससे आपको जल्दी छुटकारा मिलता है फाइबर वाले आहार ले अगर आपको थाइरेड की समस्या है तो आपको घबराना नहीं है किसी भी बिमारी का आदा इलाज खाने का ध्यान रखना होता है आपको अगर थाइरेड की समस्या हो जाए तो आपको उच फाइबर वाले आहार खाने चाहिए वसा और कार्बोहेडर से बचे रहें हरी पत्तेदार सबजियां आपको अगर थायरेड की समस्या हो जाए तो आपको इसके लिए हरी पत्तेदार सबजियों का सेवन करना चाहिए इससे आपको थायरेड में अराम मिल सकता है और आपको ऐसे में इनी सबजियों का सेवन करना चाहिए मोसमी फलों का ध्यान आपको अगर थायरेड की समस्या हो जाए तो इसके लिए आपको मोसमी फलों का भी ध्यान रखना चाहिए थायरेड में मोसमी फलों का सेवन करना काफी अच्छा रहता है अदरक चबाएं आपको बता दें कि आपको अगर थारेड की समस्या है तो आपको इसके लिए अधर को चबाना चाहिए अधरा खाने से आपको थारेड की समस्या खतम होती है इसलिए आपको अधरा का सेवन करना चाहिए यह थारेड की रोग में बहुत अधिक फाइदेवन है थायरेड एक खतरनाक समस्या है इसके लिए आपको कई तरह की समस्याओं का सामना करना बड़ता है अगर आप काले अखरोट का सेवन करते हैं तो आपको इसमें बहुत तरह से फाइदा होता है इनका करें सेवन दहीं मूली और दलिया जैसे ख़दे पधारतों में आयोडीन अच्छे मातरा में पाय जाता है इसलिए थायरेड की समस्या को कंट्रोल करने के लिए निमीत रोप से इनका आहार ले गोमूत्र अगर आपको थायरेड की समस्या होती है तो आपको इसके लिए गोमूत्र का सेवन भी करना चाहिए ये इसमें बहुत अधिक फाइदे मंद है इसके सेवन से आपको थायरेड में बहुत अधिक अराम मिलता है नारियल का तेल आपको बता दें कि नारियल का तेल थारेड में बहुत अधिक फाइदे मंद है इसलिए आपको इसका सिवन करना चाहिए नारियल के तेल को पेने से आपको कहीं तरहें के स्वास्थेलाब होते हैं तो दोस्तो आप भी इन चीजों का सिवन करके थायरे रोक से बस सकते हैं तो दोश्तों यह थी हमारी वीडियो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगे या इससे आपको कोई जानकारी परापत हो तो पलीज आप हमारी वीडियो को लाइक वाइश शेयर करना ना भूले इसके साथ साथ आप हमारी यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमे बना सकते हैं और सुखमे जीवन जी सकते हैं धन्यवाद दोश्तो